शहडोल संसदीय क्षेत्र की सांसद प्रत्याशी हिमाद्री सिंह ने उमरिया जिले के बिरसिंहपुर पाली में लोकसभा चुनाव के मद्देनजर चुनावी कार्यालय का शुभारंभ किया। इस दौरान पूजा आराधना कर कार्यालय में फीता काटा गया। वहीं उपस्थित बीजेपी नेताओं सहित कार्यकर्ताओं ने अपने प्रत्याशी का शॉल, श्रीफल और मुंह मीठा कराकर स्वागत किया। उपस्थित भाजपा नेताओं को संबोधित करते हुए लोकसभा प्रत्याशी हिमाद्री सिंह ने कहा, कार्यकर्ता ही मेरी ताकत है। इस चुनाव में बीजेपी भारी बहुमत के साथ विजय श्री प्राप्त करेगी। साथ ही केंद्र में मोदी जी की सरकार पुनः स्थापित होगी। मीडिया से चर्चा करते हुए सांसद प्रत्याशी हिमाद्री सिंह ने कहा कि शहडोल संसदीय क्षेत्र में विकास की कोई कमी नहीं होगी। उन्होंने कहा कि आगामी दिनों में भी कमी रह गई है, उस उन्हें प्राथमिकता के साथ पूरा किया जाएगा। सांसद प्रत्याशी हिमाद्री सिंह से जब उमरिया जिले के विभिन्न क्षेत्रों सहित पाली क्षेत्र में विकास कार्य नहीं कराने पर बात की गई तो उन्होंने कोरोना का रोना रोते हुए जिम्मेदारी से पल्ला झाड़ लिया। चुनावी कार्यालय के उद्घाटन अवसर पर भाजपा जिला अध्यक्ष दिलीप पांडे, नगर पालिका अध्यक्ष शकुंतला प्रधान, पूर्व जिला पंचायत अध्यक्ष ज्ञानवती सिंह, मंडल अध्यक्ष विमल अग्रवाल, भाजपा नेता बहादुर सिंह, केशरीनाथ अग्रवाल, सरजू अग्रवाल, राजकुमार खरे, विष्णु विश्वकर्मा, कामता विश्वकर्मा, नीरज राय, भोला महाराज, संतोष सिंह बैस, चंद्रमोहन शुक्ला, ब्रजेश तिवारी सहित अन्य नेतागण मौजूद रहे। विदित होवे कि क्षेत्र की सांसद हिमाद्री सिंह को पुनः बीजेपी ने अपना प्रत्याशी बनाया है।
देखिए, सर्वप्रथम तो मैं अपने पार्टी के सभी शीर्ष नेतृत्व का मैं बहुत बहुत आभार व्यक्त करती हूँ कि उन्होंने पुनः और माँ बिरासनी देवी के आशीर्वाद से उन्होंने पुनः मुझे इस पवित्र क्षेत्र का सेवा करने का अवसर दिया और प्रत्याशी के रूप में मुझे 2024 के लोकसभा के चुनाव में उतारा है। और प्रत्याशी घोषित होने के बाद आज मेरा इस उमरिया ज़िले में प्रथम आगमन हुआ था और आज मेरा आने का उद्देश्य ये था कि हमारे सभी भारतीय जनता पार्टी के जो कार्यकर्ता हैं उन लोगों का आभार और धन्यवाद व्यक्त करना। और इसी क्रम में आज हमने यहाँ पाली नगर में हमने अपने चुनाव की दृष्टि से आज यहाँ पे कार्यालय का शुभारंभ किया है।
इस विकास को लेकर के क्या कुछ प्राथमिकता रहेगी आज आने वाले समय में?
देखिए, अभी तक इस क्षेत्र में बहुत से कार्य हुए और आने वाले समय में भी हम अपने इस संसदीय क्षेत्र के लिए और भी विकास कार्य क्या कर सकते हैं उसकी भी हम लोग चिंता करेंगे और प्राथमिकता ये रहेगी कि जो हमारी पूर्व में जो हमारी कार्य योजना है कि एक शहडोल मुख्यालय में हमारा चूँकि संभाग संभागीय मुख्यालय है हमारे इस लोकसभा क्षेत्र का तो वहाँ पे एयरपोर्ट का जल्द से जल्द वहाँ पे शुरुआत हो और यहाँ पे और भी छोटे छोटे जो उद्योग हैं वो स्थापित करना, सैनिक स्कूल लाना और कृषि महाविद्यालय भी खोलने का ऐसे ही मेरी सोच है कि हमारे इस क्षेत्र में शिक्षा को लेकर के, स्वास्थ्य सुविधाओं को लेकर के हम और बेहतर हमारे इस शहडोल संसदीय क्षेत्र में कार्य करें।
पाली क्षेत्र को सौगात के रूप में क्या कुछ है?
देखिए, हमने पूरे ज़िले की अगर मैं बात करूँ तो हमने करोड़ों के यहाँ पे रोडों की सौगात यहाँ पे आई। अभी कुछ माह पूर्व एक हमारे इस संसदीय क्षेत्र में शहडोल नाग शहडोल नागपुर की ट्रेन का शुभारंभ भी हुआ और मैं लगातार अभी प्रयास में हूँ कि हमारे इस बिरसिंहपुर पाली में उसका स्टॉपेज की भी मांग जनता के द्वारा यहाँ से उठाई जा रही थी, उसकी भी बात हम कर रहे हैं और वो भी मैं प्रयास कर रही हूँ कि जल्द से जल्द यहाँ पे उसका स्टॉपेज हो जाए।
अभी तक में बिरसिंहपुर क्षेत्र में क्या कुछ विकास कार्य किए गए?
देखिए, अभी यहाँ पे जो भी विकास कार्य हुए हैं, चाहे वो नगर परिषद की बात हो या हमारे ग्रामीण क्षेत्रों की बात हो, जो भी विभिन्न हमारे सांसद मत से हम कर सकते थे, हमने प्रयास किया। अभी राज्य के विशेष निधि से भी हम लोगों ने यहाँ पे नगर परिषद को और बेहतर बनाने के लिए यहाँ पे चाहे मूलभूत जो सुविधाएं हैं, चाहे रोड की बात करें, सड़क की बात करें, पानी की बात करें, बिजली की बात करें, इन सब चीज़ों को जो मूलभूत सुविधाएं हैं उसको लेकर के।
बिरसिंहपुर पाली से दीपू त्रिपाठी की रिपोर्ट।